मुक्त किया जा चुका है। राष्ट्रपति पुतिन इसे सफलता करार दे रहे हैं। रूस का कहना है कि संयंत्र में अब भी 2000 से अधिक यूक्रेनी सैनिक हैं। रूसी सेना 24 फरवरी से मारियोपोल पर अपने हमले तेज करती आई है। उन्होंने अंतिम चेतावनी जारी कर यूक्रेनी सेना से आत्मसमर्पण करने के लिए कहा था, लेकिन यूक्रेन ने इसे नकार दिया था। जी सात देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों ने यूक्रेन पर रूस के आक्रमण की निंदा की है। उन्होंने बुधवार को वॉशिंगटन में बैठक के बाद एक वक्तव्य जारी किया। समूह ने यूक्रेन के विरुद्ध रूस के अकारण और अन्यायपूर्ण आक्रमण की कड़ी निंदा की। उन्होंने रूस के कार्यों को यूक्रेन की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का स्पष्ट उल्लंघन बताया। वक्तव्य में जी सात की बैठक से पहले आयोजित हुई जी बीस देशों की बैठक में यूक्रेन के वित्त मंत्री की उपस्थिति का भी उल्लेख किया गया। वक्तव्य के अनुसार जी सात देशों के नेताओं ने यूक्रेन के लोगों और सरकार के लिए अपना अडिग समर्थन और एकजुटता व्यक्त की। जी सात देशों ने रूस के विरुद्ध प्रतिबंधों को बढ़ाने के संकेत देते हुए कहा कि वे दुनिया भर में अपने सहयोगियों के साथ समन्वित कार्रवाई करना जारी रखेंगे। तेज होते आक्रमणों के प्रत्युत्तर में वे रूस के लिए युद्ध की लागत को और बढ़ाने के उद्देश्य से ऐसा करेंगे। प्रतिभूति विक्रेताओं और निवेशकों की एक समिति ने रूस को संभावित डिफॉल्टर घोषित करने का निर्णय लिया है। इस महीने के आरंभ में रूस द्वारा डॉलर में दिए सरकारी बंधपत्रों के भुगतान हेतु अपनी मुद्रा रूबल का प्रयोग करने के लिए ये निर्णय लिया गया है। क्रेडिट डेरिवेटिव्स डिटर्मिनेशन कमेटी का कहना है कि भुगतान करने में संभावित विफलता तब हुई जब रूस ने डॉलर में भुगतान करने के वादे के विपरीत अपनी मुद्रा रूबल में भुगतान किया। चार अप्रैल को परिपक्व हुए इन बंधपत्रों के भुगतान की समय सीमा समाप्त होने के बाद मॉस्को के पास 30 दिन का समय शेष है। यदि रूस तब तक बॉन्ड धारकों को डॉलर में भुगतान करने में विफल रहता है तो उसे डिफॉल्टर देश माना जाएगा। साख मूल्यांकन एजेंसी स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने 8 अप्रैल को यह घोषित किया था कि रूस वर्णात्मक डिफॉल्ट श्रेणी में है। बाद में एजेंसी ने यूरोपीय संघ के प्रतिबंधों के अनुपालन के लिए रूस और उसकी संस्थाओं की रेटिंग वापस ले ली थी। मूडीज ने भी समान कदम उठाया है। उसका कहना है कि रूस अगर 4 मई तक डॉलर में भुगतान नहीं करता तो उसे डिफॉल्ट में माना जा सकता है।
समाचारों में आपका फिर से स्वागत है। जापान के विदेश मंत्रालय द्वारा करवाए गए एक सर्वेक्षण में लगभग दो तिहाई उत्तरदाताओं का कहना है कि यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के जवाब में देश को अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ अपना समन्वयन सुधारना चाहिए। मंत्रालय ने मार्च मध्य में ये दूरभाष सर्वेक्षण किया था, जिसमें 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के 1000 लोगों ने जवाब दिया। प्रतिभागियों से उन उपायों के बारे में पूछा गया जिन पर जापान को ध्यान देना चाहिए। सबसे बड़ी संख्या में चौंसठ दशमलव छह प्रतिशत लोगों ने जी सात देशों सहित अन्य अंतर्राष्ट्रीय समूहों के साथ समन्वयन सुधारने का पक्ष लिया। तिरसठ दशमलव सात प्रतिशत ने कहा कि यूक्रेन से विस्थापित लोगों को स्वीकार करना चाहिए। इकतालीस दशमलव छह प्रतिशत ने कहा कि रूस और बेलारूस के खिलाफ प्रतिबंध बढ़ाए जाने चाहिए। सर्वेक्षण में चीन के साथ जापान के संबंधों के बारे में भी पूछा गया। इस वर्ष दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंध सामान्य होने की पचासवीं वर्षगांठ है। जापान द्वारा प्राथमिकता देने वाले क्षेत्रों पर इकसठ दशमलव छह प्रतिशत ने कहा कि जापान की समुद्री सीमा में घुसपैठ पर कड़ा रुख अपनाना चाहिए। 28 प्रतिशत ने कहा कि आर्थिक सहयोग, लोगों के आपसी संबंध तथा सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना चाहिए। ये पूछे जाने पर कि पूर्वी एशियाई क्षेत्र के निकट सुरक्षा वातावरण लगातार गंभीर हो रहा है या नहीं, उनसठ प्रतिशत ने स्पष्ट हाँ में जवाब दिया और 29 प्रतिशत ने कुछ हद तक सहमति व्यक्त की, जिसने ऐसा मानने वालों का समग्र आंकड़ा लगभग 90 प्रतिशत पहुँचा दिया। चीन के रक्षा प्रमुख ने ताइवान को अत्यधिक महत्व दिए जाने पर अमेरिका को चेतावनी दी है। बुधवार को अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन के साथ दूरभाष वार्ता में चीन के रक्षा मंत्री जनरल वेई फेंगहे ने ये चेतावनी दी। चीन के रक्षा मंत्रालय के अनुसार वेई ने ऑस्टिन से कहा कि ताइवान चीन का अभिन्न अंग है और इस तथ्य व यथास्थिति को कोई बदल नहीं सकता। वेई ने यह भी कहा कि ताइवान मुद्दे से छेड़छाड़ करने का हानिकारक प्रभाव चीन अमेरिका संबंधों पर पड़ेगा। ये टिप्पणी ऐसे समय में की गई है जब अमेरिकी सांसदों के एक समूह ने पिछले सप्ताह ताइवान का दौरा करते हुए ताइवान की राष्ट्रपति त्साई इंगवेन से मुलाकात की थी। इसके जवाब में चीनी सेना ने ताइवान के आसपास के इलाके में सैन्य गश्त लगाई थी। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय ने भी एक वक्तव्य जारी करते हुए कहा है कि ऑस्टिन और वेई ने यूक्रेन पर रूस के अकारण हमले पर चर्चा की। बाइडन प्रशासन ने चेतावनी दी है कि यदि चीन ने रूस का समर्थन किया तो उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। वेई ने कथित तौर पर कहा है कि यूक्रेन मुद्दे के संबंध में अमेरिका को चीन पर कीचड़ नहीं उछालना चाहिए या धमकी नहीं देनी चाहिए।
उत्तर कोरियाई सेना के नब्बेवें स्थापना दिवस से पहले राष्ट्रीय मीडिया अपने नेता किम जोंग उन के प्रति और अधिक निष्ठा रखने का आह्वान कर रहा है। बृहस्पतिवार को सत्तारूढ़ वर्कर्स पार्टी के समाचार पत्र रोदोंग सिनमुन ने 25 अप्रैल 1932 को स्थापित कोरियन पीपल्स रिवॉल्यूशनरी आर्मी पर एक लेख प्रकाशित किया। लेख में वर्तमान नेता के पितामह और वर्तमान कोरियन पीपल्स आर्मी की पूर्ववर्ती सेना के संस्थापक दिवंगत किम इल सुंग की प्रशंसा की गई है। बृहस्पतिवार को ही उत्तर कोरिया की शांतिपूर्ण पुनर्मिलन समिति की वेबसाइट पर एक वक्तव्य साझा करते हुए अमेरिका और दक्षिण कोरिया के संयुक्त सैन्याभ्यास की दोबारा आलोचना की गई। ये सैन्याभ्यास सोमवार को आरंभ हुआ था। वक्तव्य में परमाणु शक्ति चालित विमान वाहक पोत के नेतृत्व वाले अमेरिकी नौसेना के युद्धपोत बेड़े और जापान के समुद्री आत्मरक्षा बल के बीच हुए संयुक्त सैन्याभ्यास का भी उल्लेख किया गया है। ये सैन्याभ्यास इस माह की शुरुआत में जापान सागर में आयोजित किया गया था। वक्तव्य में कहा गया है कि कोरियाई प्रायद्वीप अब तक की सबसे खराब स्थिति में है। इसी के साथ एनएचके वर्ल्ड जापान की हिंदी सेवा से समाचारों का ये अंक समाप्त होता है।